India TV YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
माफिया डॉन मुख्तार अंसारी के भाई सिबगतुल्लाह अंसारी समाजवादी पार्टी में शामिल। अखिलेश यादव ने लखनऊ के एसपी ऑफिस में दिलाई सदस्यता। मुख्तार के भाई की एसपी में एंट्री के बाद अखिलेश पर उठे सवाल। 2016 में अंसारी बंधुओं का अखिलेश ने किया था विरोध, कहा था नहीं करूंगा माफिया से समझौता। मुख्तार और अफजाल अंसारी के भविष्य में एसपी ज्वाइन करने के सवाल पर बोले सिबगतुल्लाह, हर किसी को अपने फैसले लेने का हक है। पूर्व मंत्री अंबिका चौधरी भी समाजवादी पार्टी में शामिल हुए। ज्वाइनिंग के दौरान भावुक हुए चौधरी। 2017 में समाजवादी पार्टी छोड़कर बीएसपी में गए थे। सिबगतुल्लाह अंसारी और अंबिका चौधरी के एसपी ज्वाइन करने पर बोले अखिलेश यादव, दोनों के जुड़ने से पार्टी को और मजबूती मिलेगी। कोविड और क्राइम को लेकर अखिलेश का सरकार पर अटैक, हर मोर्चे पर योगी सरकार को बताया फेल। मेरठ में ओवैसी की पार्टी के नेता की हत्या, बाइक सवार बदमाशों ने दिन दहाड़े एआईएमआईएम पार्षद जुबैर को उनके घर के बाहर गोलियों से भूना। एआईएमआईएम पार्षद की घर के बाहर गाड़ी में बैठने के दौरान हत्या की गई। बदमाशों ने पिस्तौल से एक के बाद एक कई वार किए, हथियारों की तलाश की जा रही है। पार्षद जुबैर अंसारी की हत्या के बाद एआईएमआईएम ने उठाए कानून व्यवस्था पर सवाल, पुलिस से जल्द से जल्द हत्यारों को सजा देने की मांग की। UP में नाम बदलने की सियासत जारी, अब सुल्तानपुर का नाम बदलने की तैयारी। कुश भवनपुर हो सकता है सुल्तानपुर का नाम। सुल्तानपुर जिले का नाम बदलने का प्रस्ताव योगी सरकार के पास पहुंचा, जल्द मिल सकती है मंत्रिमंडल से मंजूरी। जिलों के नाम बदलने पर अखिलेश यादव ने कसा योगी सरकार पर तंज, कहा UP में नाम बदलने का फैशन चल पड़ा है। अखिलेश यादव पर UP के मंत्री सिद्धार्थनाथ सिंह का पलटवार, कहा आपको गजनी की संस्कृति प्यारी है, हमें नहीं। नाम बदलने पर UP कांग्रेस अध्यक्ष अजय कुमार लल्लू ने कहा सीएम ने 5 साल में सिर्फ नाम ही बदले, विकास नहीं किया। UP चुनाव से पहले बाहुबली विधायक राजा भैया का शक्ति प्रदर्शन। 31 अगस्त से रघुराज प्रताप सिंह की पार्टी करेगी जनसेवा संकल्प यात्रा की शुरुआत। प्रतापगढ़ के मेती राजभवन से 31 अगस्त को होगा चुनावी यात्रा का आगाज। सुल्तानपुर होते हुए अयोध्या जाएंगे राजा भैया। खेल दिवस के मौके पर एसपी करेगी खिलाड़ी घेरा प्रोग्राम का आयोजन। 29 अगस्त को आयोजित होने वाले कार्यक्रम में खिलाड़ियों से जुड़ने की अपील। उत्तराधिकारी पर बीएसपी सुप्रीमो मायावती की सफाई, कहा मेरा स्वास्थ्य ठीक है, अभी किसी को भी अपना उत्तराधिकारी बनाने की जरूरत नहीं है। मायावती ने प्रेस रिलीज कर कहा अनफिट होने में अभी काफी साल लगेंगे, जब स्वास्थ्य ठीक नहीं रहेगा कांशीराम की तरह अपना उत्तराधिकारी दलित वर्ग से किसी को घोषित करेंगी। मायावती के बयान पर अजय कुमार लल्लू का पलटवार, कहा कांग्रेस मजबूर गरीब नौजवानों की पार्टी। मायावती ने कहा था कांग्रेस रैलियों में दिहाड़ी मजदूरों को लाती है। महाराष्ट्र के सीएम उद्धव ठाकरे के कानपुर में केस दर्ज, शहर की मेयर प्रमीला पांडे ने दर्ज कराई शिकायत। उद्धव ने सीएम योगी पर दी थी विवादित टिप्पणी। मेयर प्रमीला ने कहा उद्धव UP आए तो बताऊंगी बिना चप्पल चलाए कैसे चलती है चप्पल। UP के लोगों को अपने सीएम का अपमान बर्दाश्त नहीं।
पंजाब कांग्रेस में मचे घमासान के बीच राहुल गांधी से मिले पंजाब कांग्रेस के प्रभारी हरीश रावत। राहुल को रावत ने सौंपी रिपोर्ट। हरीश रावत ने राहुल गांधी को पंजाब के हालात के बारे में बताया। कहा, 1-2 दिन में करेंगे चंडीगढ़ का दौरा, कैप्टन और सिद्धू से करेंगे मुलाकात। सिद्धू के ईंट से ईंट बजा देने वाले बयान पर कांग्रेस नेता मनीष तिवारी ने ट्वीट कर लिखा, हम आ भी भरते हैं तो हो जाते हैं बदनाम, वो कत्ल भी करते हैं तो चर्चा नहीं होती। राहुल गांधी से मिलने से पहले सिद्धू के ईंट से ईंट बजा देने के बयान पर बोले हरीश रावत। कहा, अपना अपना कहने का अंदाज है, उसे बगावत कहना ज्यादती होगी। पंजाब कांग्रेस में मची उथल पुथल के बीच मुश्किल में कैप्टन सरकार। विपक्ष का दावा, बहुमत खो चुके हैं सीएम अमरिंदर सिंह। पंजाब आपके नेताओं ने राज्यपाल से मिलकर फ्लोर टेस्ट कराने की मांग की। आप विधायक हरपाल सिंह चीमा ने कहा, कैप्टन सरकार को बहुमत साबित करने के लिए मिले एक हफ्ते का वक्त, बहुमत नहीं साबित करने पर सरकार भंग कर फौरन चुनाव कराया जाए। पंजाब आपके सीनियर नेता और विधायक अमन अरोड़ा की मांग, 3 सितंबर को होने वाले विधानसभा सेशन में बहुमत सिद्ध करे सीएम अमरिंदर सिंह। कैप्टन पर सुखबीर बादल का बड़ा हमला, कहा एक दिन का सत्र आयोजित करके पंजाबियों को धोखा दिया, अगले विधानसभा सत्र में अविश्वास प्रस्ताव का सामना करने के लिए तैयार रहें। पंजाब कांग्रेस में छिड़े घमासान को आप नेता राघव चड्ढा ने बताया सत्ता की जंग। कहा, कांग्रेस पार्टी हो चुकी है बूढ़ी, पंजाब में उसका कोई भविष्य नहीं। कैप्टन और सिद्धू की जंग पर बोले अकाली नेता सुखदेव सिंह बादल। कहा, दोनों में सिर्फ सीएम बनने की चल रही है खींचतान। पंजाब कांग्रेस कलह पर बीजेपी का अमल हमला। केंद्रीय मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी ने कहा, सनकी सुरूर और सामंती गुरूर ने कांग्रेस को मुल्क से मोहल्ले में समेटा, अब मोहल्ले में भी लाले पड़े। सिद्धू के सलाहकार के इस्तीफे पर बोले बीजेपी नेता आरपी सिंह। कहा, कांग्रेस ने अपनी फजीहत बचाने के लिए इस्तीफा ले लिया, कैप्टन को खुद इस्तीफा लेकर देशद्रोह का मुकदमा करना चाहिए था। जेडीयू नेता राजीव रंजन का सिद्धू पर हमला। कहा, सिद्धू के सलाहकारों ने पूरे देश में कांग्रेस की छवि धूमिल की। पंजाब के मोगा में सुखबीर बादल के खिलाफ विरोध प्रदर्शन। रैली के दौरान किसान यूनियन ने किया प्रोटेस्ट। प्रदर्शनकारियों और पुलिस के बीच झड़प हुई। चुनाव से पहले धामी सरकार का कोविड-19 के सेकेंड लाइन वर्कर्स को तोहफा। पटवारी, राजस्व निरीक्षक और नायब तहसीलदार को 10,000 की प्रोत्साहन राशि देने का ऐलान किया। पंजाब कांग्रेस के प्रभारी रहते हुए उत्तराखंड चुनाव के लिए समय निकालने के सवाल पर बोले हरीश रावत। कहा, पार्टी आलाकमान जो भी जिम्मेदारी देंगे उसे निभाऊंगा। हरिद्वार में कुंभ को लेकर आम आदमी पार्टी का सरकार पर अटैक। कोरोना मैनेजमेंट में घोटाले का आरोप लगाया, सीबीआई जांच की मांग की।
नमस्ते, मैं हूं मीनाक्षी जोशी। वीडियो और खबरों से अपडेट रहने के लिए India TV YouTube channel subscribe करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें। जुड़े रहें इंडिया टीवी के साथ।